यह वीडियो साइन्स क्लास नाइन चैप्टर वन का पार्ट सिक्स है इसके पहले भी पांच वीडियोज मैंने बनाए हैं तो आप उन वीडियोज को जरूर देखें इसके पहले हम लोगों ने स्टेट्स आफ मैटर पढ़ना शुरू किया था उसमें हम लोगों ने सॉलिडि स्टेट के बारे में पढ़ा था अब हम पढ़ने वाले हैं लिक्विड स्टेट के बारे में तो इसके लिए एक एक अक्टिविटी दिया गया है collect the following water, cooking oil, milk, juice, cold drink ये सब आपको collect करना है containers of different shape आपको अलग अलग different प्रकार के containers लेने हैं put a 50 ml mark on these containers अलग अलग प्रकार के container आपको लेने हैं कुछ लंबे लेने हैं कुछ इस प्रकार के फैले हुए लेने हैं लेकिन आपको 50 ml mark यहां लगा देना है जैसे आप देखे हैं कि यदि यह लंबा container है तो 50 ml कुछ यहां तक आएगा लेकिन यह इस प्रकार से फ्लाइट है तो 50 ml कुछ यहां तक आएगा और यह 50 ml क्या दिखा रहा है इसका वॉल्यूम दिखा रहा है तो आपको एक मेजरिंग सिलिंडर लेना है और 50 ml इन सारे पदार्थों का लेना है तो आप देखेंगे कि यदि यह लिक्वीड फ्लोर पर गिर जाता है छलक कर गिर जाता है तो यह पसर जाएगा पुरा फैल जाएगा मेजर 50 ml of any one liquid and transfer it into different containers one by one does the volume remain the same तो आपको करना यह है कि एक container से इस material को एक container से दूसरे container में डालना है और आपको देखना है कि क्या इसका volume वही रहता है तो आप देखेंगे कि यह जो 50 ml का आपने mark लगाया है इसका volume नहीं बदलेगा यहाँ यह 50 ml है तो यहाँ भी 50 ml ही रहेगा और यहाँ भी 50 ml ही रहेगा इसका मतलब इसका volume change नहीं होता है does the shape of the liquid remain the same लेकिन आप देखेंगे कि जिस प्रकार के container में आप इसे डालेंगे इसका shape वैसा ही हो जाएगा माल निजे कि कोई container इस प्रकार से गोल है तो इस liquid का shape कैसा हो जाएगा इस प्रकार से हो जाएगा when you pour the liquid from one container into another does it flow easily तो जब आप एक container से दूसरे container में liquid को पोर करेंगे डालेंगे तो क्या यह आसानी से flow होता है हाँ यह आसानी से flow होगा आप देख सकते हैं अपने activity में तो आपने देखा इस activity में हम लोगों ने बहुत सारे प्रश्णों को किया उन सारे प्रश्णों को एक बार फिर से यहाँ पर answer आप देख सकते हैं तो यहाँ से आप देख सकते हैं liquid का property भी दिखाये गया है जबकि exam में प्रश्ण आएगा कि what are the properties of liquid तो आप इसका answer यहाँ से कर सकते हैं तो सबसे पहले आप देख सकते हैं liquid have no fixed shape इसका fixed shape नहीं होता है लेकिन इसका fixed volume होता है इसका volume क्या होता है fix यह पहला they take up the shape of the container in which they are kept इन liquid को जिस भी container में आप रखेंगे उसी का यह shape ले लेता है liquids flow and change shape liquid flow करता है और shape को change करता है so they are not rigid इस करन से liquid rigid नहीं होता है तो यह दूसरा point था अब यह एक point और देख सकते है liquid flow करता है इसलिए हम लोग इसे fluid भी कहते है liquid और gas flow करता है जिस करन liquid और gas को हम लोग fluid के नाम से भी जानते है refer to activities 1.4 and 1.5 where we saw that solids and liquids can diffuse into liquids तो कुछ प्रयोग हम लोगों ने पहले भी किये हैं solid का liquid में घोलना या संभव है we saw that solids and liquids can diffuse into liquids तो solid और liquid liquid में घुलंसिल हो सकते हैं सब भी नहीं घुलंसिल होंगे लेकिन घुलंसिल हो सकते हैं जैसे आप पानी में यदि oil को मिलाएगे तो वह घुलंसिल नहीं है लेकिन बहुत सारे ऐसे liquid हैं बहुत सारे ऐसे solid हैं जो की liquid में घुलंसिल हैं वो उसमें dissolve हो जाएगे घुल जाएगे इसी के साथ the gases from the atmosphere diffuse and dissolve in water तो gases भी water में dissolve हो सकते हैं These gases especially oxygen and carbon dioxide Especially यहाँ पर oxygen और carbon dioxide का बात किया जा रहा है तो क्या आप बता सकते हैं कि carbon dioxide को किस liquid में आपने घुले विस्था में देखा है हाँ, Coca-Cola या cold drink में carbon dioxide Coca-Cola क्या हो गया? liquid हो गया और carbon dioxide क्या हो गया? Gaseous stage में हो गया, gaseous सवस्था में हो गया तो यह carbon dioxide, Coca-Cola या फिर बोलें तो cold drink में घुला होगा होता है और essential for the survival of aquatic animals and plants लेकिन यहाँ पर कुछ और बात लिखा हुआ है और यहाँ बात लिखा हुआ है कि oxygen और carbon dioxide aquatic animal और plant के लिए बहुत ही अवश्यक है तो यह किस रूप में पाए जाते हैं? तो यह water में dissolve रूप में पाए जाते हैं water में oxygen घुला होगा वस्था में रहेगा CO2 घुला हुआ वस्था में रहेगा जिससे कि aquatic यारी कि जलिये जो animal हैं और plants हैं वे जीवित हो रह सके क्योंकि जलिये जो जन्तु हैं या plants हैं उनको भी oxygen और carbon dioxide की आवश्यक्ता होती है यहाँ से एक प्रशन आता है कि aquatic animals और plants oxygen और carbon dioxide को कहां से ग्रहन करते हैं तो answer है कि यह water में dissolved oxygen और carbon dioxide को ग्रहन करते हैं All living creatures need to breathe for survival यह तो आप जानते हैं कि जितने भी living creature हैं वो अपने survival के लिए सांस लेते हैं या फिर कहें कि उनके जीवित रहने के लिए उनको oxygen की आवश्यक्ता होती है The aquatic animal can breathe underwater due to the presence of dissolved oxygen in water तो यही प्रश्ण मैंने आपको बताया था अभी कि aquatic animal oxygen को किस रूप में ग्रहन करते हैं तो यह water में dissolved oxygen होता है उसे ही ग्रहन करते हैं Thus we may conclude that solids, liquids and gases can diffuse into liquid तो यहां से आप एक conclusion निकाल सकते हैं कि जो solid है, liquid है या फिर gases है वे liquid में घुलन सील होते हैं सभी तो नहीं लेकिन बहुत सारे ऐसे solid हैं ऐसे liquid हैं, ऐसे gases हैं जिनको liquid में घुलाया जा सकता है जैसे उदारण मैंने आपको बताया अभी The rate of diffusion of liquids is higher than that of solid तो यह जो liquid है उसका liquid में घुलना उसका rate higher है solid के तुलना में This is due to the fact that in the liquid state particles move freely and have greater space between each other as compared to particles in the solid state तो यहां से आपका एक प्रशना सकता है Why the rate of diffusion of liquids is higher than that of solids तो इसका answer यहां से आप लिख सकते हैं This is due to the fact that in the liquid state particles move freely Liquid state में particles freely move कर सकते है and have greater space और उनमें ज्यादा space होता है between each other एक दूसरे particle के बीच में ज्यादा space होता है as compared to particles in the solid state solid state के तुलना में इस कारण से liquid को liquid में आसानी से dissolve किया जा सकता है जबकि solid को liquid में आसानी से dissolve नहीं किया जा सकता तो आगे मैं मिलता हूँ आप से gases state में धन्यवाद झाल आसानी से जाले के Bye झाल झाल